बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज के भी देखने वाला BCom 2nd Year वालों के लिए इनकम टैक्स का पेपर देख रहे हैं। 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करेंगे और आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और आज के इस वीडियो में हम केवल 10 क्वेश्चनों को देखने वाले हैं। मैंने 3 से 4 महीने पहले कुछ क्वेश्चन दिए थे 17 से 18, उन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस ला सकते हैं। मतलब कि आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है यदि आप हमारी वीडियो को देख के चले जाते हैं। तो आपको ये 3 से 4 महीने वाली वीडियो कहाँ मिलेंगी पहले वाली, तो आपको हमारी वेबसाइट पर जाना होगा paperhacker dot in, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर टच करना। आप BCom 2nd Year वाले बटन पर टच करना, वहाँ प्ले लिस्ट का लिंक दे रखा है, वहाँ पर ऊपर नीचे देखकर अपनी वीडियो को देख पाएंगे। अब बात करने वाले हैं, अब जो पेपर होने वाला है उसमें आप पासिंग मार्क, मतलब केवल पास होने की जो गारंटी हम देते हैं, जैसे कि आपको बोल रहा हूं कि दस सौ, अ, सत्तर परसेंट आपको देखने को मिलेगा 10 क्वेश्चनों से, तो आप ये क्वेश्चन को पढ़कर आप केवल ये पास हो जाओगे अच्छे नंबर से, बस यही हो जाएगा। लेकिन आप टॉपर नहीं बन पाओगे। टॉपर बनने के लिए संघर्ष करना होगा। संघर्ष का मतलब होता है, समझ रहे हैं वो चीजें, तो ध्यान से देख लीजिए। और आपको मुझसे वादा करना होगा कि अपने जो भी छात्र हैं आपके जान पहचान के BA, BSc, BCom, high school, inter जो भी पढ़ रहे हैं, उनसे सभी से कह दो कि Paper Hacker YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेना, वहां से पढ़ना, सारे जो क्वेश्चन बताएं वही पढ़ के चले जाना, पास होने की गारंटी सर देते हैं, ऐसे बोल देना, कोई दिक्कत नहीं है। आपके क्लास टीचर जो भी है, क्लास में टीचर जो आपको पढ़ाता है, उनके उनको बता दो Paper Hacker कौन है, ठीक है, खोल के बताओ यार, दिल खोल के। और आपने जो मुझसे वादा किया है सभी छात्रों को बताने का, वो वादा पूरा करना है, प्रॉमिस तोड़ना मत यार, ठीक है, दिल से प्रॉमिस किया करो, शिद्दत से प्रॉमिस किया करो। जैसे कि मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि एग्जाम से 2 दिन पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने की, वैसे ही आप भी मुझसे प्रॉमिस करिए कि आप सभी छात्रों को ज़्यादा से ज़्यादा बताएंगे, अपने क्लास टीचरों को बताएंगे, अपने जान पहचान के रिलेशनों में जितने भी हैं उन सभी को Paper Hacker YouTube channel के बारे में बताएंगे। वादा किया है ना, निभाना ज़रूरी यार। अब यहाँ ध्यान से देख लेना क्या क्या क्वेश्चन आपको देखना है। बस अपने बुक नोट्स गेस पेपर को ओपन कर लेना। यदि आपके पास नोट्स वगैरह नहीं है तो हमारी website paperhacker dot in से जाकर नोट्सों को डाउनलोड कर पाएंगे। चलो इनकम टैक्स को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपको देखना है आयकर। आयकर होता क्या है, आयकर पर लगने वाला कर कौन सा है, उसकी विशेषता, उसके लक्षण को देखना है। ये question most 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 important है, रट के जाना है इस क्वेश्चन को। चलो, कृषि आय क्या है, उसके प्रकार के बारे में, और कर नियोजन का अर्थ क्या होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट है कर नियोजन, एक आता है कर नियोजन क्वेश्चन आता है, कृषि आय के प्रकार पूछ लेता है और कर नियोजन मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में आ रहा है अनुलाभ क्या होता है, मकान संपत्ति के वार्षिक मूल्य का अर्थ और नियम बताना है। मतलब मकान संपत्ति के वार्षिक मूल्य का अर्थ क्या होता है और नियम क्या होता है, ये आप करेंगे। हर्ट्स का अर्थ क्या होता है, नियम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लॉन्ग और शॉर्ट के चक्कर में मत पड़ा करो। कुछ छात्र कहते हैं कि सर लॉन्ग है या शॉर्ट है ये, तो मैं तुमसे बता दूं, कभी लॉन्ग क्वेश्चन, अकेला क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन नहीं बनता है।
उसमें कुछ उनकी विशेषताएं, नियम, अर्थ, सिद्धांत सब कुछ जोड़कर वो लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, ये आप भी जानते हैं। तो इस बात को याद रखना, कोई क्वेश्चन एक क्वेश्चन के साथ कई चीजें उसकी पूछ लेता है तब वो लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा, यदि वो अकेले कुछ पूछता है तो वो शॉर्ट क्वेश्चन रहता है। तो आपको क्या करना है, जिस तरीके से मैंने आपको यहाँ बताया, देखो इस क्वेश्चन में आयकर की परिभाषा आपको बतानी, आयकर पर लगने वाला कर, उसकी विशेषताएं, उसका लक्षण, तो ये लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा। अब भाई पूछ लेता आयकर क्या है, केवल आयकर पूछ लेता तो क्या होता, वो पूछ लेता केवल आयकर क्या है तो क्या करते हैं आप, जब पूछ लेता आयकर क्या है तो आप सिंपल तरीके से बता देते भैया जो आयकर है वो क्या है, तो क्या है उसकी परिभाषा आप सिंपल तरीके से बता दे, कोई दिक्कत ही नहीं होती, ठीक है। तो ये चीज होती है। आयकर पूछ लेता वो आपसे तो आप कह देते भैया जो आयकर है उसकी परिभाषा बता देते, शॉर्ट में हो जाता। और आयकर के साथ लगने वाला कर भी पूछ रहा है, उसकी विशेषता भी पूछ रहा है, उसके लक्षण भी पूछ रहा है, तो यार वो लॉन्ग में बनेगा। आप खुद जानते हैं, पढ़े लिखे हैं यार, थोड़ा माइंड चलाने लायक है। तो वो चीज़ है। आपको कुछ मैंने एक टीचर का कॉल आया कि सर आप ये मतलब ऐसा बता दिया करो कि कौन सा लॉन्ग है कौन सा शॉर्ट है, ऐसे बच्चे कंफ्यूज होते हैं यार। हम हम यार पढ़ लिखे हैं यार, समझो यार, हमें वो वो समझ ना, अनपढ़ वाली फीलिंग बतानी चाहिए बॉडी के अंदर, हमें दिमाग में अनपढ़ वाली फीलिंग मत नहीं लाना। तो अकेले याद रखना। तो वही मैं कह रहा हूँ, यहाँ देखो आपसे पूछा कर नियोजन का अर्थ क्या है, केवल कर नियोजन का अर्थ पूछेगा वो तो वो लॉन्ग क्या बनेगा, शॉर्ट बनेगा। महत्व भी पूछ ले, वही वही उद्देश्य भी पूछ ले तो यार वही लॉन्ग बनेगा, क्लियर हो गया। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन में लगा दो, ठीक है। तो इस तरीके से समझना है आपको। लेकिन आपके बुक नोट्स गेस पेपर में जैसे भी लॉन्ग में दे रखा है तो लॉन्ग में याद कर लेना, शॉर्ट में दे रखा है तो शॉर्ट में याद कर लेना। घबराना नहीं है, डरना नहीं है, सोचना नहीं है, समझना नहीं है, जो बताया जा रहा है बस उतना करना है। हर्ष के नियम को पढ़ लेना, पूंजी का लाभ उनके नियम को पढ़ लेना है और इसको छोड़ दीजिएगा। कुछ इसमें न्यूमेरिकल आपसे पूछे जाते हैं, कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनकम टैक्स के रिलेटेड, उन क्वेश्चनों को पढ़ के जाना है क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे बनेंगे। आप हमारे नोट्सों को यदि डाउनलोड कर लेते हैं paper hacker dot in website पर जाकर तो आपको वहाँ से सब कुछ मिल जाएगा। तो पहली बात तो ये ध्यान रख लो, ठीक है, वहाँ से आपको सब कुछ याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी। तो आप जाके डाउनलोड मतलब कि वो नोट्सों को हमारे डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से पढ़ाई कर कर अच्छे नंबर ला सकते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, हमारा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से जाकर आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से देखो और कौन से क्वेश्चन को तैयार करना है आपको। दूसरा क्वेश्चन कौन सा है आपका, देखिए ये विभिन्न प्रकार के अधिकरण नहीं, अपील से देखो अपील के यहाँ अपील की विधि क्या होती है, मतलब अपने अपील की उसके ऊपर अपील की विधि क्या होती है वो आपको देखना है। कर के भुगतान इसको छोड़ देना है। करदाता की परिभाषा क्या होती है, संकल कुल आप कुल आय और कुल आद कुल आय अंतर क्या होता है। देखो सकल कुल आय और कुल आय में अंतर मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये क्वेश्चन शॉर्ट में बनेगा, दोनों में आपसे अंतर पूछता है तो शॉर्ट में बनेगा, ठीक है। और दिखावटी लेन देन क्या होती है, ये शॉर्ट में क्वेश्चन देखने को मिलता है, करदाताओं को शॉर्ट में देखने को मिलेगा, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें। और धारा 80 सी, 80 डी, 80 जी ये बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, इसके बारे में आप याद करके जाइए। व्यवसाय, पेशा, व्यापार क्या होता है, इसकी परिभाषा आपसे अर्थ पूछता है छोटे छोटे। और ये टीएन क्या होता है, पीएन क्या होता है, इनको पढ़ के जाइए। जिसे हम कर कटौती खाता संख्या बोलते हैं और स्थायी खाता संख्या बोलते हैं। यह है 2022 में आने वाले क्वेश्चन, इन क्वेश्चनों को याद करके सत्तर परसेंट प्लस लाने वाले हैं कि मतलब दो दिन आप पढ़ाई करोगे तो टॉपर बन सकते हो यदि आप संघर्ष के साथ पढ़ाई करते हो। तो चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है और जो मुझसे आपने वादा किया है वो वादा पूरा करने का टाइम आ गया। इस वीडियो को सबको शेयर करने का टाइम आ गया है, करो अभी शेयर। मुझसे जो वादा किया है वो अब वादा आपको निभाना है और सभी छात्रों को ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।